नमस्कार। आज हम बात करेंगे कुछ बच्चों की महत्वाकांक्षाओं पर। एक विद्यालय में मेरा व्याख्यान था, तो वहां पर एक बच्चा बहुत देर से पीछे सिर झुकाए बैठा था। व्याख्यान के चलते चलते मैं उसके पास पहुंचा और मैंने उसके सिर पर हाथ रखा। उसने उठाकर देखा तो उसकी आंखों में आंसू थे, वो रो रहा था। मैंने उससे पूछा क्या बात हो गई? उसने कहा कुछ नहीं। तो मैंने कहा कुछ नहीं तो फिर कारण क्या है रोने का? तो उसके साथ बैठा बच्चा बोला कि इसके दो मार्क्स कम आए हैं इसलिए रो रहा है। मैंने कहा दो मार्क्स कम आए कितने में से? तो उसने कहा हंड्रेड मार्क्स का पेपर था, अट्ठानवे मार्क्स इसके आए हैं, तो ये रो रहा है कि हंड्रेड में से हंड्रेड नहीं आए। मुझे बड़ा आश्चर्य हुआ। मैंने उससे कहा कि तुम्हारे अट्ठानवे मार्क्स आए हैं, अट्ठानवे नंबर कम होते हैं क्या, तुम्हें खुशी नहीं इसकी? वो बच्चा कहने लगा कि मैं थ्रू आउट हंड्रेड में से हंड्रेड मार्क्स लाता रहा हूं। मैथमेटिक्स मेरा सब्जेक्ट ऐसा रहा है जिसमें मैं कभी कम नहीं लाया और मैं क्लास का टॉपर बच्चा हूं, तो ये मैं बर्दाश्त नहीं कर सकता कि मेरे कम नंबर आए इतने ज़्यादा, इतने उसमें हमेशा मैं टॉप रहना चाहता हूं और मेरे पेरेंट्स भी जो है ना इस बात को पसंद नहीं करेंगे। तो मैंने कहा कि व्याख्यान होगा बाद में, पहले हम इससे बात करें। ये बातचीत ही व्याख्यान है और कुछ नहीं। तो मैंने उसको डाइस पर बुलाया। मैंने कहा अब हम बातचीत करेंगे इसके साथ। मैंने कहा अच्छा एक बात बताओ, तुमने रामलीला देखी है, देखते हो रामलीला? तो उसने कहा हाँ देखी है मैंने। मैंने कहा राम कथा के बारे में भी जानते होगे? उसने कहा हाँ जानता हूं। तो मैंने कहा अच्छा बताओ, भगवान राम को जब वनवास मिला तो उससे एक दिन पहले क्या होना था? तो उसने कहा उनको राजा बनाया जाना था अयोध्या का, राज्याभिषेक होना था। तो मैंने कहा यानी तुम्हारे हिसाब से हंड्रेड में से हंड्रेड मार्क्स उनको मिलने थे, उनको राजा बनना था, और नेक्स्ट डे अगले ही दिन जिस दिन उनको राजा बनना है उनको वनवास में भेज दिया गया। ठीक कह रहा हूं मैं? उसने कहा आप ठीक कह रहे हैं। तो मैंने कहा क्या भगवान राम रो रहे थे उस समय कि मुझे वनवास क्यों भेजा जा रहा है, मैं तो राजा बनना था, मुझे मेरी तो राजा बनने की टर्न थी, ऐसा कुछ हुआ? तो उन्होंने कहा नहीं ऐसा कुछ नहीं हुआ, वे खुशी खुशी वनवास चले गए। तो मैंने कहा अच्छा एक बात बताओ, कल को तुम अगर कोई जॉब लेने जा रहे हो और वो जॉब तुम्हें नहीं मिली और तुम ये मानते हो तुम उसको डिजर्व करते हो, तो तो, तो तुम्हारा रो रो कर और भी बुरा हाल हो जाएगा। यानी जीवन की छोटी छोटी सी असफलताएं, जो कि असफलता भी नहीं है, वो तुम्हें भीतर तक हिला देंगी। तुम्हें अच्छा, दूसरी बात मैं पूछता हूं कि तुम्हारे अट्ठानवे मार्क्स आए, सौ किसके आए? तो उन्होंने कहा सौ उसके आए हैं कि जो मेरे से कम था, हमेशा पीछे रहता था, वो अब की बार आगे आ गया। मैंने कहा बहुत अच्छा, कौन है वो बच्चा? उस बच्चे को भी खड़ा किया गया, मैंने उसको भी डायस पर बुलाया, मैंने कहा तुम भी इधर आओ। दोनों सामने खड़े हैं। मैंने कहा तुम हमेशा टॉपर रहने वाले बच्चे, आज तुम पीछे रह गए, तुम्हारा साथी तुमसे आगे निकल गया, तो क्या तुमने उसको शुभकामनाएं या बधाई दी या सिर्फ रोना शुरू कर दिया? तुम्हें इस बात की कोई खुशी नहीं हुई कि कल तक जो तुमसे पीछे था आज उसने तुमको पीछे कर दिया और वो स्थान प्राप्त किया, तो तुम्हें तो प्रसन्नता होनी चाहिए थी, तुम्हें उसको बधाई देनी चाहिए थी। ये भाव तुम्हारे मन में क्यों नहीं आया? तुम्हें सिर्फ अपने से मतलब है कि तुम ही तुम हमेशा आगे रहो, कोई दूसरा आगे आया। मैंने उसको फिर अपने अपने जीवन से उदाहरण दिया। मैंने कहा मैं गणित में बहुत अच्छा नहीं था, बहुत क्या बिल्कुल भी अच्छा नहीं था अपने समय में। तो वो बच्चे जो गणित में सौ में से सौ अंक लाते थे, मैं उनको नमस्कार करता था जाके। तो मेरा मजाक उड़ाया जाता था स्कूल में कि ये तो टॉपर बच्चों को नमस्कार करता है। मैंने कहा मेरी नमस्कार की परंपरा तब से चली आ रही है। वो नमोकार मंत्र में है ना, नमो सव्य साधु नाम, सभी साधुओं को नमस्कार। तो वो जो लोग सौ में से सौ नंबर ला रहे, मेरे लिए तो वो साधु जन थे। तो स्कूल के अंदर उन सभी बच्चों को जो मुझसे बहुत बेहतर थे, मैं सम्मान की दृष्टि से देखता था और उनको नमस्कार करता था। तो तुम्हारे मन में ये भाव क्यों नहीं आया? अपने मन के भावों को बदलो। कोई तुमसे आगे निकल रहा है तो इस कारण से खुद दुख में मत चले जाओ कि मैं पिछड़ गया, अरे वो आगे आ गया, इस बात की भी तो खुशी लो तुम अपने भीतर। तो इस चीज को समझो और माता पिता को भी ये बात समझाओ कि जो मेरे अंक आए हैं मैं उससे संतुष्ट हूं। वो ना भी संतुष्ट हो तो उनको संतुष्ट करने के तुम बहुत सारे तरीके हैं जो तुम अपना सकते हो, उनको बता सकते हो, खुद को प्रसन्न दिखाकर। और महत्वाकांक्षा अच्छी चीज है, लेकिन वो एक रोग ना बन जाए तुम्हारा। ऐसा ना हो कि छोटी छोटी सी जीवन की असफलताएं तुम्हें दुख और निराशा में घेर दें। और इसका सबसे बुरा परिणाम क्या होता है कि तुम्हारा हृदय दूसरों के प्रति जो प्रगति कर रहे हैं उनके प्रति ईर्ष्या से भर जाता है, जबकि सम्मान से बढ़ना चाहिए। तो अब इसके साथ हाथ मिलाओ और इसे बधाई दो। उस बच्चे ने उसके साथ हाथ मिलाया, मुस्कुरा के बधाई दी। और मैंने कहा हमेशा उनका सम्मान करो जो तुमसे दौड़ में आगे निकल रहे हैं। इसका मतलब वो ज्यादा परिश्रम कर रहे हैं, ज्यादा योग्य होते जा रहे हैं। तो इससे तुम देखोगे तुम्हारे जीवन के अंदर, तुम्हारे मन के अंदर एक सुगंध उठनी शुरू होगी। हमें उसी सुगंध को उठाना है अपने हृदय के फूल को खिलाकर।